देवी और सज्जनों, जय हिंद। आज हम 8 दिसंबर 2021 तमिलनाडु में कुन्नूर के पास भारतीय वायुसेना के एक helicopter M I seventeen V H रक्षा प्रमुख जनरल बिपिन रावत के साथ दुर्घटनाग्रस्त हो गया। इस दुर्घटना में शामिल चौदह में से तेरह लोगों की मौत की पुष्टि की गई थी। पदस्थ रक्षा प्रमुख chief of defence staff general Bipin Rawat परम विशिष्ट सेवा मेडल, उत्तम युद्ध सेवा मेडल, अति विशिष्ट सेवा मेडल, युद्ध सेवा मेडल, सेना मेडल, विशिष्ट सेवा पदक, एडी कैंप एवं ग्यारह वीर सैनिकों को सैनिक की आवाज़ चैनल एवं राष्ट्रीय शहीद कल्याण फाउंडेशन की तरफ से भावभीनी श्रद्धांजलि। जनरल रावत के हम प्रारंभिक जीवन के बारे में बात करेंगे। जनरल बिपिन रावत का जन्म उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल जिले में राजपूत परिवार में हुआ। जनरल रावत की माताजी परमार वंश से हैं। इनके पूर्वज मायापुर हरिद्वार से आकर गढ़वाल के परसई गांव में बसने के कारण परसारा रावत कहलाए। रावत एक मिलिट्री टाइटल है जो विभिन्न राजपूत शासकों को दिए गए थे। ये कोई गोत्र या कोई सरनेम नहीं है। इनके पिता लेफ्टिनेंट जनरल लक्ष्मण सिंह रावत, जो सेना से लेफ्टिनेंट जनरल के पद से सेवानिवृत्त हुए थे। रावत ने ग्यारहवीं गोरखा राइफल्स की पांचवी बटालियन में उन्नीस सौ अठहत्तर में अपने कैरियर की शुरुआत की थी। जनरल रावत ने देहरादून में कैम्ब्रियन हाई स्कूल, शिमला में सेंट एडवर्ड स्कूल और भारतीय सैन्य अकादमी देहरादून से शिक्षा ली। प्लस टू एनडीए, उसके बाद में आईएमए देहरादून, जहां उन्हें स्वॉर्ड ऑफ ऑनर दिया गया आईएमए के ट्रेनिंग के दौरान। वह फोर्ट लीवेनवर्थ यूएसए में defence services staff college Wellington और हायर कमांड कोर्स के स्नातक भी हैं। उन्होंने मद्रास विश्वविद्यालय से डिफेंस स्टडीज़ में एमफिल, प्रबंधन में डिप्लोमा और कंप्यूटर स्टडीज़ में भी डिप्लोमा लिया। 2011 में उन्हें सैन्य मीडिया सामरिक अध्ययनों पर अनुसंधान के लिए चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ यूनिवर्सिटी द्वारा डॉक्टरेट ऑफ फिलोसफी की सम्मानित किया गया, यानी पीएचडी की डिग्री उनको प्राप्त की। General Bipin Rawat PVSM, UYSM, AVSM, YSM, SM, VSM, ADC। उनका जन्म 16 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को हुआ और वो इस देश से, इस दुनिया से 8 दिसंबर 2021 को चले गए। वो भारत के प्रमुख रक्षा प्रमुख या चीफ ऑफ़ डिफेंस स्टाफ थे। उन्होंने जनवरी 2020 को रक्षा प्रमुख के पद का भार ग्रहण किया। इससे पूर्व वो भारतीय थल सेना के प्रमुख थे। रावत 31 दिसंबर 2016 से 31 दिसंबर 2019 तक थल सेना अध्यक्ष के पद पर रहे। सैन्य सेवाएँ। राजपूत परिवार में पैदा हुए रावत की कई पीढ़ी सेना में रही है, जो कि बहुत उल्लेखनीय है। जनवरी उन्नीस सौ उन्यासी में सेना में मिजोरम में प्रथम नियुक्ति पाई फाइव इलेवन जी आर में। नेफा इलाके में तैनाती के दौरान उन्होंने बटालियन की अगुवाई की। कांगो में संयुक्त राष्ट्र की पीस कीपिंग फोर्सेज के भी वो कमांडर रहे। एक सितंबर 2016 को सेना के उप प्रमुख vice chief of army staff का पद संभाला। इकतीस दिसंबर 2016 को सेना के प्रमुख का पद उन्होंने संभाला, यानी चीफ ऑफ़ आर्मी स्टाफ। विदेशी सेनाओं से तालमेल बढ़ाना, उनके साथ में ट्रेनिंग के शेड्यूल तैयार करना उनके मुख्य प्रयासों में से एक था, जिसमें नेपाल, बांग्लादेश, भूटान, बर्मा जिसे म्यांमार कहते हैं, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान आदि देशों में जा जा करके उनके सेना अकेडमीज में जा करके लेक्चर देना, उनको मोटिवेट करना और अपने साथ में ज्वाइंट ट्रेनिंग के लिए उनको तैयार करना, ये उनके मुख्य उसमें था। उनकी कर्तव्यपरायणता, कुशल प्रशासन, उम्दा लीडरशिप, सेना के आधुनिकीकरण में उनका योगदान, इनको, उनको काफ़ी अवार्डों से अलंकृत किया गया, जिनमें मुख्य हैं युद्ध सेवा पदक, सेना पदक, विशिष्ट सेवा पदक, घाव पदक, सामान्य सेवा पदक, विशेष सेवा पदक, ऑपरेशन पराक्रम पदक, सैन्य सेवा पदक, उच्च तुंगता सेवा पदक, विदेश सेवा पदक, आज़ादी की पचासवीं वर्षगांठ का पदक, तीस वर्ष लंबी सेवा का पदक, बीस वर्ष लंबी सेवा का पदक, नौ वर्ष लंबी सेवा का पदक, संयुक्त राष्ट्र शांति स्थापना का पदक, पुरस्कार एवं सम्मान से उनको अलंकृत किया गया था विभिन्न विभिन्न समय में। कई बड़े प्रोजेक्ट की देखरेख भी सीडीएस जनरल रावत कर रहे थे, जिसमें मुख्य तीन सेनाओं के बीच बेहतर कोऑर्डिनेशन के लिए integrated single theatre project, permanent permanent chairman chief of staff committee. सेना में तीनों सेनाओं, थल सेना, नौसेना, वायुसेना के बीच बेहतर समन्वय के लिए इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड की योजना पर काम जारी है। थिएटर कमांड युद्ध के मौके पर तीनों सेनाओं के बीच तालमेल बनाए रखने को ये बेहद उपयोगी काम उन्होंने किए। फिलहाल चार नए थिएटर कमांड बनाने की योजना पर जनरल रावत काम कर रहे थे, जिसमें आर्मी के पास तीन थिएटर कमांड जबकि नेवी के पास एक कमांड की जिम्मेदारी होगी। वहीं एयरफोर्स को एयर डिफेंस कमांड की जिम्मेदारी भी दी जाएगी। ये थिएटर कमांड देश के तीनों सैन्य सेनाओं को पहले से मौजूदा सत्रह जो हमारी आज कमांड है, उसके ये अलावा थी। मिलिट्री एडवाइज़र थे वो न्यूक्लियर कमांडर अथॉरिटी के। जल सेना के आधुनिक बनाने का प्लान भी उनके हाथ में था। आर्मी के हथियारों को अपग्रेड करके स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप मॉडल पर बिपिन रावत साहब की निगरानी में काम चल रहा था। इसके तहत सरकार ने प्राइवेट कंपनीज को विदेशी हथियार निर्माताओं के साथ मिलकर फाइटर जेट्स, हेलीकॉप्टर्स, सबमरीन और टैंकों का साझा तौर पर बनाने की अनुमति भी दी थी। मैं एक बार फिर general Bipin Rawat, chief of defence staff और उनके साथ में 11 अन्य सैनिक बहादुरों को जिन्होंने अपनी जान गंवा दी उस हेलीकॉप्टर दुर्घटना में, मैं उनको श्रद्धांजलि देता हूँ, अपने श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उन सबको अपने चरणों में शरण दे और उनके परिवार को इस बेहद दुखी घड़ी में दुख सहने की ताकत दे। जय हिंद।